हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए आज हम बनाएंगे भरवा मकुनी, वो भी बिल्कुल दो अलग-अलग तरीक़ों से। आपको बनाना बिल्कुल आसान है इस तरीके से। देखिए इसके लिए हमने सत्तू को ले लिया है और इसमें प्याज, हरी मिर्च, लहसुन सभी को हमने बारीक सा कट करके रखा था, पहले से ही हमने कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आप चाहे तो हल्दी को स्किप कर दें, और आधी चम्मच ये है पचफोरन मसाला, और आधी चम्मच जीरा, और आधी चम्मच है कलौंजी। आपको पसंद हो कलौंजी तो डालें, या तो ये मकुनी में अक्सर ही पड़ा रहता है। और दो तीन चम्मच सरसों का तेल। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सत्तू में। आप चाहे तो घर पे चने के सत्तू बना सकती हैं, या तो मार्केट में ये ईजिली मिल जाता है सत्तू, आप उस पैकेट वाला भी यूज करें, वो भी बहुत अच्छा आता है। सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें खट्टापन लाने के लिए हमने लिया है एक नींबू, इसका हम नी-, जो है नींबू का रस निचोड़ लेंगे। आप चाहे तो नींबू नहीं है तो आप ये खटाई वाला जो भरल मिर्चा आता है उसे भी डालकर बना सकती हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। या तो आप नींबू ही डालें, नींबू का जो है टेस्ट बहुत अच्छा आता है मकुनी में। देखिए हमारा भरवा जो है तैयार हो चुका है। अब हम इसके लिए लगाएंगे आटा, और इसका आटा लगाते समय भी है ध्यान रखें कि आटे को अच्छे से तैयार करें। देखिए हमने लिया है करीब दो कटोरी आटा, और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा इसमें भी एक चम्मच कलौंजी, क्योंकि कलौंजी बहुत अच्छा लगता है। आपको पसंद हो तो डालें या स्किप कर दें। और थोड़ा सा हल्का सा नमक आधी चम्मच, और इसमें हम डालेंगे इसे क्रिस्पी होने के लिए दो चम्मच देसी घी। आप चाहे तो कोई भी तेल का भी यूज कर सकती हैं, हमने घी डाला है। अब इसे हम अच्छे से पहले सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आपको हर रोज़ एक नई रेसिपी मैं बनाकर दिखाती हूँ। आप प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। देखिए हमारा आटा जो है तैयार हो चुका है। अब हम इसमें से लेंगे एक छोटी सी लोई, और देखिए इसे बहुत ही आसान और इजी तरीके से आप भरना हम बताएंगे। जिसको नहीं भी पूड़ी या मकुनी भरने आता है वो भी आसान तरीके से भर सकता है ऐसे। देखिए एक लोई का हम पहले बड़ी सी एक रोटी बना लेंगे ताकि आपको टेढ़ा बेढ़ा भी ना हो। इसके लिए हम बड़ी सी रोटी बनाकर इसे एक कटोरी से हम कट कर लेंगे। कटोरी या गिलास से आप कट कर लें।
देखिए, इसकी पूड़ी के साइज़ की दो हमारी रोटियाँ बन के तैयार हो गई है। ये देखिए हमारा भरवा है जो हमने तैयार करके रखा था। अब हम लेंगे इसमें से एक रोटी, उस पर हम पहले भरवा को रखेंगे। आप जितनी बड़ी रोटी हो उतना ही रखें। हमने एक डेढ़ चम्मच भरवा को रखा है और इसको हाथों पे उठाएंगे या हाथों पे रख के ही भरवा को रखें और इसे एक तरफ से मोड़ते जाएं। ये हम गोल वाली मोड़ के बता रही हूँ। ये भी ईजली ऐसे ही मोड़ के बिल्कुल आसान तरीके से पैक हो जाता है। ये बिल्कुल नहीं खुलेगा, नहीं तो बहुत लोग को गोल वाली जो है तेल में जाकर खुल जाती है। इसलिए हम इसे अलग तरीके से बताएंगे, जैसे हम गोझिया को बनाते हैं, लेकिन तो इसे हम बिना सांचे से ही ऐसे ही रोटी पे रखेंगे और इसके मुंह को हम बंद कर लेंगे इजी तरीके से, ऐसे बंद हो जाता है। और एक लेंगे हम मैगी वाला चम्मच, इससे हम इसके किनारे पे डिज़ाइन बना देंगे। डिज़ाइन बनाने का एक फ़ायदा है कि डिज़ाइन भी बन जाती है और इसका मुंह जो है अच्छे से कवर हो जाता है। इसी तरह हम सभी को फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारी फ्राई हो चुकी है। आप इसे ऐसे ही इजी तरीके से बनाकर फ्राई करके नाश्ते में चाय के साथ आप टिफ़िन में किसी भी समय आप ये बना सकती हैं। देखिए हमारा बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। बाकी इसी तरह से हम सभी को बना लेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।